आज दिल्ली में महाराष्ट के उर्जया मंत्री और कॉंग्रेस के अनुसुचित जाती सेल के प्रमुत दॉक्टर नितिन राउट इनके नेत्रतु में दिल्ली में एक जो घटना घटी उस घटना के खिलाफ में आंदोलन किया जा रहा है दिल्ली की जो घटना है एक बड़ी छोड़ी सी नौ साल की बच्ची के उपर जो अत्याचार हुआ है यह बहुत ही दर्दनाक है दुखद है और इसका हम निशेट करते हैं लेकिन उसके साथ साथ यह जो कॉंग्रेस की और से नितिन राउट जी के नेत्रुतु में वहाँ पर आज धरना अंदोलन हुआ है यह केवल्ड धोंग है क्योंकि आज सबसे ज़्यादा घटना है यह महाराष्ट में हो रही है उसमें कि किसी भी घटना के घटना स्कल पर डॉक्टर नितिन राउट नहीं गए उनकी सरकार महाराष्ट में वहाँ पर जाकर किसी परिवार को नहीं मिले उन्होंने उस परिवार की आवाज को नहीं उठाया अपनी सरकार के खिलाफ एक भी स्टेटमेंट नहीं दिया तो आप उत्तरबदेश में जाकर आंदोलन करते हो दिल्ली में जाकर आंदोलन करते हो और आपके नाक के नीचे महाराष्टर के अंदर दलीतों के उपर अत्य प्रमुक्रूप से अगर कुछ घटनाओं का उल्लेक करूं तो हर महने में घटी हुई गंबीर गटना यह लिकिन उसमें जो जादा गंबीर गटना है उनका भी अगर मैं उल्लेक करूं तो 27 में को नर्खेड नाकुर में एक दलित जो युवक है उसकी हद्या की गई 7 जून को पुना में हद्या की गई 27 अक्टूबर को उनापूर में एक 20 वर्षिय बच्ची पर बलादकार किया गया उनकी हद्ता की गई पारोडा में एक दलित महिला पर बलादकार किया गया डिसेंबर 2020 में जलगाव जीले में वापिस इसी प्रकार की घटना हुई फेबरुआरी 2021 में सोलापूर में सोला साल की एक दलित बच्ची के ओपर अत्याचार हुआ जून 2021 में बिलवडी जामनेर में एक दलित लड़की के ओपर अत्याचार हुआ जूलई में बुल्धाना में एक दलित समाज के अपँग लड़की के ओपर अत्याचार हुआ उन्ती जूलई को नाकपूर के टिमकी परिसर में एक दलित तरूरी पर बलादकार हुआ एक अगस्त को एक 35 वर्षय महिला का खून कर दिया गया 20 जनवरी को नांदेड में घटना हुई 25 फेबरुआरी को सिलोड में इसी परकार की घटना हुई 17 फेबरुआरी को डोंगरगा वरंगाबाद में एक दलित समाज की माता और उनके बेटे को जिन्दा जलाया गया 14 मार्च को एक और हवरंगाबाद में इसी परकार की घटना हुई 25 में को बावुल गाव बीड में इस परकार की घटना हुई 27 में 2020 को चिखली बुल्धाना में इसी परकार की घटना हुई 19 में को घंसावंगी में घटना हुई 24 जून को सावर खेडा में घटना हुई 25 ज एक दलित यूती को आत्मत्या करनी पड़ी क्योंकि उसको कुछ लड़के तंग कर रहे थे 4 सिकंबर को दो दलित युवाओ की हत्या की गई 11 नमंबर को लातूर में एक हत्या की गई 9 नमंबर को एक बिलोली में दिव्यांग दलित महिला के उपर बलातकार किया गया 11 नमंबर को इसी परकार से बीड में एक घटना हुई 21 जन्वरी को एक नान्यड में एक अलपोवईन दलित लड़की का बलातकार भी और उसकी हत्या भी हुई 8 फर्वरी को जामनेर में 15 वर्षिय एक लड़के ने आत्मत्या की क्योंकि उसको जाब के उपर चला गया 19 फर्वरी को लातुर में घटना हुई 21 फर्वरी को नान्यड में घटना हुई ना उनको कोई मड़की गई ना उनके परिवार में वो गए खुल मिलाकर केवल राजनीती के लिए दिल्ली में जाकर इस प्रकार का आन्दूलन करना यह पूरी राजनीती है और इस प्रकार से ऐसी घटनायों में भी राजनीती करना हम इसका कर दे कर दे